हेलो, आज की क्लास में हम अपनी सेकंड बुक का फर्स्ट चैप्टर जिसका नाम है Challenges of Nation Building के कार्टून और पिक्चर बेस्ड क्वेश्चन करने वाले हैं। सबसे पहली चीज, हमारे इस चैप्टर में जो एक न्यू एडेड टॉपिक है सरदार पटेल जी का रोल नेशनल इंटीग्रेशन के अंदर, वो वाला टॉपिक भी हम उससे रिलेटेड पिक्चर बेस्ड क्वेश्चन भी हम इस टॉपिक में कंप्लीट करने वाले हैं। तो अगर आपने चैप्टर बिल्कुल अच्छे तरीके से पढ़ लिया और आपको सिर्फ अभी कार्टून और मैप बेस्ड क्वेश्चन बेस क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। हमारे चैप्टर में सबसे पहला पिक्चर और बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट पिक्चर भी, इस पिक्चर में क्या शो किया गया है पहले इस चीज को हम समझते हैं जी। जब भारत आजाद हुआ 1947 में, ठीक है, जब इंडिया का पार्टीशन हुआ या उससे पहले हम बात करें तो 1947 तक के टाइम पे हमारे देश में कम से कम 565 प्रिंसली स्टेट थे। प्रिंसली स्टेट वो जहां राजा या महाराजा या उनके उत्तराधिकारी राजकुमार रूल कर रहे थे, ठीक है। तो हमारा सबसे पहला काम ये था नेशनल इंटीग्रेशन के लिए कि इन सारे देसी रियासतों को इंडिया, प्रिंसली स्टेटों को इंडिया का पार्ट बनाना है। इसके लिए जो सबसे बड़ा योगदान जाता है वो सरदार पटेल जी को जाता है। इस पिक्चर में क्या दिखाया गया है कि एक जनता को शो किया गया और एक राजा बैठा हुआ है और उसकी पेटी पे तीन चीजें दी गई हैं। क्या क्या है? फॉरेन अफेयर्स, फॉरेन रिलेशंस, दूसरा है डिफेंस और तीसरा है कम्युनिकेशन। सरदार पटेल जी जो इन्हें कह रहे हैं कि बस आप बैठे रहिए, आप राजा हैं, लेकिन हमें ये तीनों चीजें दे दीजिए। इससे रिलेटेड पिक्चर बेस्ड क्वेश्चन में आपको क्या-क्या क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं हमारे एग्जाम में, उनको शुरू करने से पहले एक बार जो लाइनें लिखी हैं उन्हें पढ़ लेते हैं, समझ लेते हैं। The leader leader in the above cartoon of the right is Sardar Vallabhbhai Patel. ठीक है जी, ये सबसे पहले जो व्यक्ति आपको दिख रहे हैं वो हमारे सरदार वल्लभ भाई पटेल है, जो हमारे देश के पहले डिप्टी पीएम, साथ में गृह मंत्री भी थे, ठीक है, होम मिनिस्टर भी थे। Next line, Sardar Vallabhbhai Patel who work hard integrated to prince state to India. इन्होंने बहुत ज्यादा काम किया प्रिंस स्टेट को इंडिया में मिलाने का। इन्होंने 565 में से अकेले 562 प्रिंस स्टेटों को इंडिया में मिलाने का अकेले काम किया। On the left king show who does not treat to people well. और दूसरी तरफ हमें एक राजा दिख रहा है जो अपने लोगों को अच्छे तरीके से ट्रीट नहीं करता, देख सकते हो आप, बैठा है उनपे। The Maharaja is given to instruments of accession to Vallabh Bhai Patel. अब ये जो महाराजा है वो क्या दे रहा है, वो सरदार पटेल को इंस्ट्रूमेंट ऑफ असेशन दे रहा है। इसे हिंदी में कहते हैं सहमति का विलय पत्र। जी, इंस्ट्रूमेंट ऑफ असेशन क्या है? आ, ये ये है कि इस पे साइन करने के बाद जो इनकी जो आप कह सकते हो स्टेट है वो इंडिया का, इंडियन यूनियन का पार्ट बन जाएगा और फिर इनको ना पाकिस्तान के किसी, आप कह सकते हो पाकिस्तान से रिलेशन अच्छे नहीं करने और साथ में ना अपने तीन चीजें नहीं रख सकते, फॉरेन रिलेशन, कम्युनिकेशन और defence. Next line, Sardar Vallabh Bhai Patel which show that they are agree to ready to be a part of India, ठीक है। ही से don't get up, just give this, that mean they will be given to autonomy, they can still be the king. तो ये सरदार पटेल कह रहा आप बैठे रहो जी, बस हमें ये तीनों चीजें दे दो, क्या क्या, फॉरेन अफेयर, डिफेंस और communication. But they should not agree to be a part of Indian Union in the giving of them of signing instrument of cession. लेकिन एक बार अगर आपने इंस्ट्रूमेंट ऑफ सेशन पे साइन कर दी और इंडिया का पार्ट बन गया तो अब आप अलग नहीं हो सकते, ठीक है, और ना ही पाकिस्तान के साथ जुड़ सकते हो, अब आप इंडिया के पार्ट बनकर रहोगे। अब इससे रिलेटेड हमारे एग्जाम में कौन कौन से क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं जो अभी तक सैंपल पेपर्स में पूछे गए हैं, उनके बारे में हम डिफाइन करते हैं और जो हमारे फर्स्ट टर्म के एग्जाम में हमें क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं। पहला question, who is the leader standing on the right of the picture? Right में कौन व्यक्ति खड़े हैं, तो उनका नाम क्या है, सरदार वल्लभ भाई पटेल, ठीक है। Second question, what does the picture comment on? तो ये पिक्चर क्या शो कर रहा है? First, on the people of princess state on the rulers, second on the farmer of the country and the rulers, third है on the home minister of country and the people of, last है ऑल ऑफ द अबव। तो हमारा जो आंसर बना जी ऑल ऑफ द अबव, उसमें किंग भी है, जनता भी है, इसके अलावा जो हमारे होम मिनिस्टर है वो भी हैं। वो क्या कर रहे हैं जी, वो आ, उन लोगों को, प्रिंसेस स्टेटों को इंडिया में मिलाने का काम कर रहे हैं। नेक्स्ट पिक्चर बेस्ड क्वेश्चन पढ़ने से पहले कुछ छोटी सी स्टोरी जान लेते हैं कि जब भाई पहली बार ना लैंग्वेज के नाम पे स्टेट को बनाने की डिमांड, ये क्वेश्चन भी आता है, वो कब हुई थी जी, 1920 में हुई थी। एक नागपुर में एक सेशन चल रहा था उसके अंदर, जिसमें डिमांड हुई थी कि जी लैंग्वेज के नाम पे स्टेट को रिऑर्गेनाइज रिऑर्गेनाइज यानी बनाया जाए। लेकिन जैसे इंडिया का पार्टीशन हुआ तो हमारे देश में अलग अलग लोगों ने मिलकर, अलग अलग लैंग्वेज के लोगों ने मिलकर प्रोटेस्ट करना शुरू कर दिया और ये दिखाया जा रहा है बीच में जवाहरलाल नेहरू जी को, उनकी समस्या को कि भाई किस स्टेट को कैसे बनाया जाए और किस बेसिस पे बनाया जाए। तो हमारे देश के अंदर जो स्टेट बने हुए हैं वो लैंग्वेज के नाम पे बने। ये कार्टून क्या शो कर रहा है? The person sitting on the center of the cartoon is Jawaharlal Nehru, who faced the foremost challenges of integration of nation and formation of the linguistic state. सबसे ज्यादा प्रॉब्लम इन्हें झेलनी पड़ी, देश के पीएम थे, प्रॉब्लम तो आएगी। Next line, it show the problem of reorganization of state on the linguistic basis within the fear of disintegration of country. भाई जवाहरलाल नेहरू को ये भी थोड़ा डर था कि अगर लैंग्वेज के नाम पे स्टेट बनाया गया तो वो डिमांड आगे बढ़ के अलग होने की या सेपरेट कंट्री बनाने की डिमांड में ना बदल जाए। India identified and respected of regional demands on the people and enhance the democracy by providing some autonomy of the state also. इसलिए हमने कुछ स्टेटों को ऑटोनॉमी भी प्रदान की जब इंडिया का पार्टीशन हुआ, फिर लैंग्वेज के नाम पे स्टेट बनने शुरू हुए तो ठीक है। अब इससे रिलेटेड हमारे एग्जाम में क्वेश्चंस क्या-क्या बन सकते हैं उन्हें हम डिफाइन कर लेते हैं और समझ लेते हैं। पहला state, choose the first state To be created due to linguistic demand after independence. आज़ादी के बाद पहला स्टेट जो लैंग्वेज के नाम पे बना, जी हमारे साउथ के मद्रास के इलाके पे एक लीडर थे जिनका नाम था पोती श्रीरामुलु। ये 56 डेज की हंगर स्ट्राइक पे बैठ गए। इसके बाद इनकी डेथ हो गई। इनके जो फॉलोवर थे उन्होंने बस, कार, जो भी चीज़ें होती है, टायर वायर इन्हें जलाने शुरू कर दिए, थोड़े बहुत आंदोलन शुरू हो गए। तो इन सब चीज़ों को कम करने के लिए पंडित जवाहरलाल नेहरू ने पहला स्टेट बनाने की घोषणा कर दी थी 1952 में, और फिर 1953 में पहला स्टेट जो लैंग्वेज के नाम पे बना इसका नाम था आंध्र प्रदेश। और फिर उसके बाद पंडित जवाहरलाल नेहरू ने एसआरसी कमीशन, जो हमारा नेक्स्ट पिक्चर में इस क्वेश्चन ये दिख रहा है, स्टेट रिऑर्गेनाइजेशन को, स्टेट रिऑर्गेनाइजेशन कमीशन को बना दिया, जिनका काम था लैंग्वेज के नाम पे स्टेट बनाने का। अब इससे रिलेटेड हम क्वेश्चन देखते हैं कि क्या बन सकता है। नया पिक्चर है हमारे पास। यहाँ पे एक तरफ आपको पंडित जवाहरलाल नेहरू जी बैठे दिख रहे हैं, और जो सुराही आप देख रहे हो, मतलब चिराग की तरह, अलादीन का चिराग जैसे होता है वैसे ही जिन की तरह दिखाया गया है कि कितनी बड़ी पोजीशन है कि देश में डिमांड हो रही है लैंग्वेज के नाम पे, और जवाहरलाल नेहरू कुछ ऐसे एसआरसी कमीशन के द्वारा उनको कम करने की, शांत बनाने की कोशिश कर रहे हैं। एसआरसी मतलब स्टेट रिऑर्गेनाइजेशन कमीशन। स्थापना कब हुई थी जी इनकी? 1953 में हुई। इसके जो अध्यक्ष थे वो सुप्रीम कोर्ट के रिटायर्ड जज जिनका नाम था फजल अली। इन्होंने रिपोर्ट, इन्होंने अपनी रिपोर्ट 1954 में दी और इनकी जो रिपोर्ट है वो 1956 में पूरे देश में लागू हो गई, जिसमें 14 स्टेट बनाए गए और फिर 6 यूनियन टेरिटरीज बनाई गई, और प्रेजेंट में 28 स्टेट और 8 यूनियन टेरिटरीज हैं। पढ़ते हैं। The State Reorganization of Commission SRC took the responsibility of reorganization state in India. ठीक है जी, देश के अंदर लैंग्वेज के नाम पे स्टेट को बनाने की जिम्मेदारी किसने ली? स्टेट रिऑर्गेनाइजेशन कमीशन ने। Earlier there was a 14 state and 6 union territory. Story मैं सारी चुना सुना चुका आंध्र प्रदेश से। Now we have 28 state and 8 union territories. The state have been divided on the basis of language. हमारे देश में जितने भी स्टेट बने वो लैंग्वेज के नाम पे। This decision was highly debated. There were a two different view whether should have been taken back or not, and was to fear that his would be a disintegrate the country. जैसे हमने पंडित जवाहरलाल नेहरू की, नेहरू जी के ऊपर की समस्या पड़ी थी कि हो सकता है कि अगर हम लैंग्वेज के नाम पे स्टेट बनाए ना भी बनाए तो डिमांड होनी शुरू हो जाए आगे चल के अलग होने की। ठीक है। The cartoon show Nehru is trying to force Jinnah the State Reorganization Commission on the linguistic came to the lamp. तो ये कोशिश कर रहे हैं कि जो लिंग्विस्टिक लैंग्वेज के नाम पे जो डिमांड हो रही है एसओ को, ये जो लैंप दिखाया गया एसआरसी का स्टेट रिऑर्गेनाइजेशन कमीशन के द्वारा आ, का सिंबल से वो दिखाया गया है कि उनको रोकना और उन्हें कम करना। इसके अलावा उनके जो स्टेट है, स्टेट ऑर्गेनाइजेशन कमीशन का मेन काम ये था कि जो देश में लैंग्वेज के नाम पे स्टेट बन रहे हैं वो कैसे बने और किस तरह बनाए और किन किन लैंग्वेज के आधार पे बनाए जाएं, तो कंट्रोल करने की कोशिश की जा रही है। अब इससे रिलेटेड हमारे एग्जाम में क्वेश्चंस क्या-क्या बन सकते हैं, उन क्वेश्चंस को हम सॉल्व कर लेते हैं।
ठीक है, पहला question, what does the picture show? Picture क्या शो कर रहा है? First question on the ability of state reorganisation commission linguistic dispute. Second, resolving linguistic dispute by state reorganisation commission. Third है misuse of state reorganisation commission. Last use of state reorganisation commission. सब गलत है, आंसर जो बी है वो ठीक है, resolving the linguistic dispute by the नहीं स्टेट रिऑर्गेनाइजेशन कमीशन। तो हमारा आंसर क्या बना? B. Next question, what is the state reorganisation commission? SRC क्या है? State demand commission. Next है commission divide state on the basis of region. Third है commission divided state on the basis of population. तो हमारे देश के अंदर जो कह सकते हो कि जो लैंग्वेज के नाम पे स्टेट बने, तो हमारा जो आंसर बना वो क्या बना? स्टेट डेमोक्रेटिक कमीशन। ठीक है, what is the state democratic commission? Demarcation commission main काम ये था कि लैंग्वेज के नाम पे स्टेट बनाना, ना कि रिलीजन के नाम पे बनाना और ना कि पॉपुलेशन के नाम पे बनाना। तो न्यूज़पेपर की हमें कटिंग दी हुई है, इस न्यूज़पेपर में क्या शो किया गया है? जब महात्मा गांधी जी की हत्या हुई थी, नाथूराम गोडसे ने जब उनको गोली मार दी थी, और वो डेट क्या थी? उसकी डेट थी 30 जनवरी 1948। उससे पहले हमारे देश में कई दंगे चल रहे थे। जब इंडिया और पाकिस्तान का पार्टीशन हुआ था तो नॉर्थ के इलाका सबसे ज़्यादा इससे इफेक्ट हुआ इंडिया का। तो इनके हत्या के बाद या इनके मरने के बाद जो धर्म रिलीजन के नाम पे हिंदू मुस्लिम दंगे चल रहे थे वो बहुत कम हो गए थे। अब इनसे रिलेटेड हमारे एग्जाम में क्या क्वेश्चन आ सकते हैं? पहला, this incidents was feature in the various newspaper. कौन से आ, किस चीज़ को दिखाया गया है इस न्यूज़पेपर के अंदर? Partition of India, communal communal riots को, लास्ट है असैसिनेशन ऑफ महात्मा गांधी। तो यही है जी, गांधी जी की हत्या हो गई थी, उस चीज़ को यहाँ पे न्यूज़पेपर में दिखाया गया है। Second question, when did the incidents happen? वो डेट मैंने बता दी, 30 जनवरी 1948। Next, what was the impact of these incidents of the country? तो कंट्री पे इसका क्या इफेक्ट पड़ा? तो मैंने बताया था कि जो रिलीजन के नाम पे हमारी कंट्री डिवाइड हुई थी, वो उसके बीच जो दंगे शुरू हो गए थे, रियॉट शुरू हो गए थे, वो बहुत हद तक कम हो गए, खत्म हो गए। हैड अ मैजिकल इफेक्ट। दूसरा, partition of post postpone for a short time. और थर्ड है the anger and violence emanating the partition short down. तो आंसर हमारा बना लास्ट यही है कि हमारे पास मैजिकल इफेक्ट भी पड़ा, मैजिकल इफेक्ट ये पड़ा, ऑल ऑफ द वैसे आंसर बनेगा। और नहीं, ये वाला आंसर गलत है बी कि पोस्टपोन कर दिया पार्टीशन को शॉर्ट टाइम के लिए, नहीं ऐसा नहीं हुआ था, पर मैजिकल इफेक्ट पड़ा इसका, और जो पार्टीशन के भी दंगे चल रहे थे वो बहुत हद तक बहुत ज़्यादातर कम हो गए। तो आंसर बना हमारा ए एंड सी, बी को नहीं।
नेक्स्ट पिक्चर जो आप देख रहे हो कार्टून है, ये हमारे न्यू एडेड कार्टून्स में से एक है जो सीबीएसई ने दिए हैं। इसमें आप देख सकते हो एक तरफ मोहम्मद अली जिन्ना है, दूसरी तरफ पंडित जवाहरलाल नेहरू और यहाँ गांधी जी खड़े हैं और ये भारत माता है जिन्हें डिवाइड किया जा रहा है पाकिस्तान और हिंदुस्तान में। इधर की तरफ अंग्रेज जो लॉर्ड माउंटबेटन थे जिनका प्लान था मेन ये। Question number one, what is the main reason of partition? हमारे देश का पार्टीशन क्यों हुआ था? मुस्लिम लीग की टू नेशन थ्योरी की वजह से पहला रीजन यही है। अब ये टू नेशन थ्योरी उन्होंने कब दी थी? 1940 में। Next question, when was India partition? India का पार्टीशन कब हुआ? तो 1947। ये आप आसानी से लिख सकते हो आंसर, इससे रिलेटेड यही क्वेश्चन बन सकते हैं। Third, name the prominent political leader to oppose partition. ऐसे नेता का नाम जिन्होंने पार्टीशन के खिलाफ बोला या बोला। तो एक नेता थे जिनका नाम है खान अब्दुल गफ्फार खान, जिन्होंने एन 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 है सॉरी ये W F P North West Frontier Province के पार्टीशन का विरोध किया। इन्होंने कहा कि वहाँ भाई हिंदू मेजोरिटी, हिंदू भी लोग रहते हैं जो उनका पार्टीशन ठीक नहीं है। इन्होंने इसकी जगह खुदाई खिदमतगार की वकालत की कि हम सब खुदा के बंदे हैं, ठीक है, और इंसान पैदा नहीं हुआ कि वो एक दूसरे को बांट सके। तो ये इसका आंसर बना हमारा खान अब्दुल गफ्फार खान। इन्हें फ्रंटियर गांधी के नाम से भी जाना जाता है, एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है। अब इंडिया का तो पार्टीशन हो गया था। इंडिया के पार्टीशन के बाद हम जो पंडित जवाहरलाल नेहरू थे उन्होंने 14 15 अगस्त के मिड नाइट को एक स्पीच दी। उनकी स्पीच को ट्रस्ट विथ डेस्टिनी के नाम से जाना जाता है। हिंदी में कहते हैं भाग्यवधु से चीत प्रतीक्षित भेद। एक क्वेश्चन और आता है कि भेंट कि एक क्वेश्चन आता है कि पंडित जवाहरलाल नेहरू ने वो स्पीच एक्चुअल में दी कहाँ थी? तो वो स्पीच दी थी जी लाल किले के में, लेकिन वो कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली के सामने दी थी, जिनका मेन पर्पस था देश के अंदर नया कॉन्स्टिट्यूशन बनाना। पहला question, which event show in this picture? कौन सा इवेंट है ये? फर्स्ट स्पीच आफ्टर इंडिपेंडेंस। तो हमारा फर्स्ट आंसर ही बना है first speech after the independence, जिसे ट्रस्ट विथ डेस्टिनी के नाम से जाना जाता है। पंडित जवाहरलाल नेहरू ने डिलीवरी किया था कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली के सामने 14-15 अगस्त के मिडनाइट को, जिसमें ये कहा था कि जब पूरी दुनिया आज सो रही है तो इंडिया अपने फ्यूचर को बनाने के लिए जाग गया है। Second, given by Jawaharlal Nehru at midnight 14-15 August by what other name of speech known? Speech को हम किस नाम से जानते हैं? नेहरू ग्रेट स्पीच नहीं, the long awaited meeting with the bridegroom. तो ये आंसर हमारा भाग्यवधु से चीत प्रतीक्षित भेंट के नाम से जाना जाता है। इससे रिलेटेड यही क्वेश्चन बन सकते हैं, स्पीच का नाम याद रखना आप। इस पिक्चर को देखने से पहले हमारे एग्जाम में क्वेश्चन आता है, मैंने एक सैंपल पेपर में देखा कि नोआखली एक जगह है और उस जगह से संबंध किस नेता का है, तो वहाँ कई सारे ऑप्शन थे जिसमें आंसर बना महात्मा गांधी। इस पिक्चर में क्या दिखाया गया है कि जी महात्मा गांधी कुछ लोगों से बात कर रहे हैं, पर ये बात कहाँ कर रहे हैं इसे समझते हैं।
Identify the leader in the picture who play important role in the Indian freedom struggle. आज़ादी की लड़ाई में बड़ा योगदान वैसे सबका था, पर इस पिक्चर में कौन शो हो रहा है, वो है महात्मा गांधी। अब ये पिक्चर कहाँ का है? In the picture Mahatma Gandhi show on his visit Noakhali in 1947। Where is this place in present? Present में जो इलाका है वो बांग्लादेश के अंदर है। तो जी बांग्लादेश के नोआखली जगह पे गए थे पार्टीशन के बाद 1947 में, शांति बहाली इन सब चीज़ों के लिए। तो इससे भी रिलेटेड क्वेश्चन आ सकते हैं। पिक्चर ना आए तो मैंने स्टेटमेंट बताई कि ऐसा मैंने क्वेश्चन देखा हुआ है। न्यू एडेड टॉपिक में आते हैं, सरदार पटेल जी का इंटीग्रेशन के लिए, इंडिया को बनाने के लिए, यूनिफिकेशन के लिए क्या रोल था उनका, स्टैचू ऑफ यूनिटी, इससे related question. To whom is the above statue related, किससे रिलेटेड है ये statue of unity? First deputy PM India कौन थे, मैं नाम बता चुका, सरदार वल्लभ भाई पटेल। तीसरे सरदार वल्लभ भाई पटेल। तो आंसर है हमारा D, all of the above. वो स्टैचू ऑफ यूनिटी उनके नाम पे बनी है क्योंकि उन्होंने यूनिफिकेशन का काम किया। इसके अलावा हमने सेकंड चीज़ ये देखी कि पहले हमारे वो डिप्टी पीएम थे, होम मिनिस्टर भी थे, और ये थे Sardar Vallabh Bhai Patel. Next question, in which state India is above the statue located? तो जी कहाँ पे है, वो गुजरात के अंदर है क्योंकि यहीं से बिलोंग करते थे। Next, which statement correctly define the above statue? ये कौन सी जो स्टेटमेंट है वो करेक्टली डिफाइन करेगी स्टैचू के बारे में। पहला, ये दुनिया की सबसे टॉलेस्ट स्टैचू है। सेकंड, हुज हाइट 182 किलोमीटर मीटर की दूरी, मतलब 182 मीटर लंबाई में है ये। Next, there is a memorial dedicated to Sardar Vallabh Bhai Patel. तो तीनों ही आंसर ठीक है, तो हमारा आंसर बना all of the above. Next picture based question पे आते हैं कि जब इंडिया का पार्टीशन हुआ तो हमारी एक और बड़ी प्रॉब्लम थी कि देश के अंदर डेमोक्रेसी लाना, और डेमोक्रेसी के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये थी कि देश के अंदर एक हमारा अपना क्या हो, रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन। यहाँ पे हमें लोग दिखाई दें दे रहे हैं। सबसे पहले जो व्यक्ति हैं उनका नाम है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, सी राजगोपालाचार्य, सरदार वल्लभ भाई पटेल, जवाहरलाल नेहरू और कांग्रेस, सॉरी कांग्रेस नहीं, आ, जो कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली के प्रेसिडेंट थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। इन पांच लोगों को दिखाया जा रहा है। अब इनसे रिलेटेड क्वेश्चन क्या है, अबुल कलाम आज़ाद भी हैं छोटे से, इन्हें कॉन्स्टिट्यूशन दे रहे हैं डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। इससे रिलेटेड क्वेश्चन पढ़ते हैं। Identify the right most person in the above picture. Right में कौन है, तो राइट में है जी, आ, एक मिनट, राइट में कौन से व्यक्ति हैं, जवाहरलाल नेहरू, बाबू राजेंद्र प्रसाद, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, सरदार वल्लभ भाई पटेल। तो हमारे लिए जो राइट है वो इधर की तरफ बनेगा, तो आंसर क्या बनेगा, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। अगर लेफ्ट का होता तो हमें देना होता जिसका नाम क्या है, doctor Rajendra Prasad. Next, handing over the constitution of the president of the constitution assembly in the above picture identify. तो किसको दे रहे हैं ये, ये दे रहे हैं जी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को कॉन्स्टिट्यूशन।
असेंबली के जो हेड थे। नेक्स्ट आते हैं पिक्चर बेस्ड क्वेश्चन में, पिक्चर नहीं है ये मैप है, इंडिया का मैप आ सकता है, मे बी चांस है, इससे रिलेटेड मैं क्वेश्चन पढ़ रहा हूँ, आप अपने आप ही समझ जाओगे कि क्या क्या आंसर बनने। पहला 5 अगस्त 2019 अनुच्छेद 370 और 35 से आर्टिकल किस देश किस राज्य से हटाया गया है? तो आंसर आप सबको पता है Jammu Kashmir. Next line, Statue of Unity Bharat के किस राज्य में? स्टैच्यू ऑफ यूनिटी कौन से स्टेट के अंदर है? अभी हमने बात की थी गुजरात। नेक्स्ट 1953 में लैंग्वेज के नाम पे पहला स्टेट कौन सा बना? तो जी पहला जो स्टेट बना था लैंग्वेज के नाम पे आंध्र प्रदेश। आंसर देखते हैं आंध्र प्रदेश। नेक्स्ट, वो राज्य जिसमें सी राजगोपालाचार्य यहाँ के गवर्नर थे, उसका आंसर क्या बनेगा जी? डी तमिलनाडु। और लास्ट है जून 2014 को कौन सा स्टेट बना है सबसे लास्ट? ई तेलंगाना। तो इस तरह हमारे मैप बेस्ड क्वेश्चन आ सकते हैं, इनको भी आपको सॉल्व करना है। ये भी मैं पढ़ के सुना देता हूँ, आपको बस समझनी है चीज़ें, और इससे रिलेटेड क्वेश्चन हमारा एग्जाम में आ सकते हैं। पहला क्वेश्चन, एक मिनट यार, हो गया ठीक। पहला, वो राज्य जिसका संबंध निजाम और राजकार से है, तो हम जानते हैं हैदराबाद, ठीक है, राजकार सेनापति कह सकते हो, हैदराबाद का इलाका है। नेक्स्ट, इन 1947 भारत से अलग होने वाला राज्य कौन सा है? उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत से अलग होने वाला, तो भारत से अलग कौन हुआ था जी? पाकिस्तान, और एक तरफ दूसरा था हमारे पास जिसका नाम है बांग्लादेश, ईस्ट पाकिस्तान और वेस्ट पाकिस्तान में। तो हमारे पे ऑप्शन है पाकिस्तान, नेपाल, चीन और उपरोक्त में से कोई नहीं। तो आंसर क्या बनेगा? डी। डी में गिवन है, एक मिनट, इसमें ऑप्शंस में भी गलत दे दिए हैं, पाकिस्तान आंसर है। नेक्स्ट, 1971 के बाद पूर्वी पाकिस्तान क्या कहलाता है? अब बांग्लादेश कहलाता है। दो मुस्लिम प्रांतों में कई हिस्से बहुसंख्यक और गैर मुस्लिम आबादी वाले थे, वो कौन सा इलाका है? पंजाब और बंगाल, जिसका मेन पार्टीशन हुआ था। और एक लास्ट क्वेश्चन है, वो स्थान जहाँ पे पंडित जवाहरलाल नेहरू ने ट्रिस्ट विद डेस्टिनी वाली स्पीच दी, तो वो जगह है दिल्ली, ई ऑप्शन बनेगा। तो इस तरह हमने जो हमारा चैप्टर था Challenges of Nation Building, इसके कार्टून और मैप बेस्ड क्वेश्चन कर लिए हैं। अब नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं आपसे अपने नेक्स्ट टॉपिक के साथ, अपने नेक्स्ट वीडियो के साथ, ठीक है। तब तक टिल देन बाय बाय, पढ़ते रहिए, मार्क्स लाने आपको 40 में से 40।